Mandsaur अभिनंदन की शांतनु विहार में बगीचे पर भूमाफियाओं की नजर। रहवासियों का आरोप, नगरपालिका आंगनवाड़ी बनाकर लाभ पहुंचाना चाहती है। सीएमओ बोले, जाँच करवाएँगे। शहर के वार्ड क्रमांक पाँच स्थित शांतनु विहार कॉलोनी के बगीचे पर भूमाफियाओं की नजर है। नगरपालिका कुछ लोगों के व्यक्तिगत हित को देखते हुए आंगनवाड़ी भवन बनाने पर तुली हुई है, जबकि कॉलोनी वासियों ने बगीचे की भूमि पर किसी तरह का निर्माण नहीं करने को लेकर न्यायालय में पार्टीशन दायर कर रखा है। स्थानीय रहवासियों का आरोप है कि मामला कोर्ट में विचाराधीन होने के बाद भी नगरपालिका कॉलोनी के उद्यान की जमीन पर आंगनवाड़ी भवन का निर्माण कर भूमाफियाओं को लाभ पहुंचाना चाहती है। शुक्रवार को नगरपालिका का अमला जब बगीचे की जमीन पर आंगनवाड़ी भवन निर्माण की प्रारंभिक तैयारी के लिए पहुँचा तो कॉलोनी वासियों ने उसका विरोध किया। कॉलोनी के रहवासी गोपाल गुप्ता, पूर्व पार्षद विजय गुर्जर, अमरदीप पुरोहित, सुभाष अग्रवाल, विनोद कुमार दुबे, देवेंद्र शर्मा, अजय राठौर, राजू तिवारी, अनिल शर्मा, लक्ष्य तिवारी ने बताया कि शांतनु विहार कॉलोनी का बगीचे की आधी जमीन पर भूमाफिया अतिक्रमण करना चाहते हैं। रहवासियों का आरोप है कि आंगनवाड़ी भवन बनाने का बहाना है, असल में भूमाफियों को लाभ पहुंचाना है। आंगनवाड़ी भवन बन जाने से भूमाफियाओं का रास्ता साफ हो जाएगा, इससे उन्हें बगीचे की जमीन पर कब्जा करना आसान हो जाएगा। रहवासियों ने कॉलोनी के बगीचे के भौतिक सत्यापन की मांग करते हुए कहा कि शांतनु विहार कॉलोनी में किसी भी तरह का भवन नहीं बनने देंगे। अगर फिर भी कोई निर्णय होता है तो कॉलोनी वासी आंदोलन करने के लिए मजबूर होंगे। मामले में नगरपालिका सीएमओ सुधीर कुमार सिंह ने बताया कि फिलहाल काम रुकवाया गया है, सोमवार तक पता करेंगे कि कोर्ट में मामला विचाराधीन है या नहीं। कोर्ट में मामला नहीं होगा तो आंगनवाड़ी भवन उसी जगह बनाना होगा।
ये शांतनु विहार है, विघ्नहर्ता बालाजी मंदिर है और इसमें बगीचा बना हुआ है। बगीचे को दो भाग में बांटा जा रहा है, इसका हम विरोध कर रहे हैं कि आंगनवाड़ी यहाँ नहीं बने। आंगनवाड़ी का विरोध नहीं है, लेकिन यहाँ जिस जगह पे ये बना रहे हैं उससे बगीचा दो भागों में विभाजित हो रहा है। तो हम ये कह रहे हैं कि यहाँ आंगनवाड़ी नहीं बने और पूरा बगीचे का स्वरूप एक रहे, जो काफ़ी बड़ा पोर्शन जो है सेठ जी ने छोड़ा है और जो इसके लिए बगीचे पे कॉलोनी वासियों के निवा मतलब इनके लिए सुविधा के लिए रखा है, तो बच्चों के खेलने का सबका यहाँ पे मतलब उनकी ज़रूरत रहती है और इसलिए हम उस बगीचे को दो भागों में हम बांटना नहीं चाहते हैं। तो पूरा बगीचा एक रहे और आंगनवाड़ी का विरोध नहीं है। आंगनवाड़ी कहाँ भी बनानी है वो कोई उचित जगह देख के नगर पालिका बनवाए।
ये शांतनु विहार क्षेत्र है और इस अभिनंदन क्षेत्र का सबसे बड़ा बगीचे की जो भूमि है वो शांतनु विहार की इस कॉलोनी में छोड़ी गई है। और आप देखें कि सन 2000 से यहाँ के नागरिकों ने बहुत मेहनत कर कर के यहाँ पे इस बगीचे को विकसित किया है यहाँ पे। और आप बहुत अच्छे अच्छे पौधे यहाँ पे लगा रखे हैं। यहाँ पे लोग जो है क्षेत्र के लोग रोज़ घूमने आते हैं और यहाँ पे बच्चे खेलते हैं, उनके लिए भी यहाँ पे साधन है। और यहाँ पे आज से दो साल पहले भी आंगनवाड़ी भवन के निर्माण कार्य किया गया था, तो यहाँ के लोगों ने उसको कोर्ट में लगाया था। कोर्ट में तत्कालीन मुख्य नगरपालिका अधिकारी ने ये जवाब दिया था कि चूंकि ग्रीन बेल्ट क्षेत्र है इसलिए हम बगीचे की भूमि पे आंगनवाड़ी का निर्माण कार्य नहीं कर रहे और ये कार्य रुक गया था। पर अभी पुनः अधिकारी चेंज होने के बाद कुछ शरारती तत्वों ने इसको पुनः यहाँ पे आंगनवाड़ी निर्माण कराने का प्रयास किया है और यहाँ पे आंगनवाड़ी का निर्माण कार्य जो है कल लेआउट दिया गया है, जिसका यहाँ के सारे लोग विरोध कर रहे हैं और लोग चाहते नहीं है कि यहाँ पे बने। वैसे भी हाई कोर्ट की रूलिंग है कि ग्रीन बेल्ट एरिया में बगीचे की जो ज़मीन है वो उस पर किसी भी तरह का निर्माण कार्य नहीं हो, होना चाहिए। तो उन सबको देखते हुए हमारी यही मांग है कि भाई आंगनवाड़ी जो है कई शासकीय भूमियाँ पड़ी है क्षेत्र में, उसको देख के और वहाँ पे आंगनवाड़ी का निर्माण करें। इस अच्छे से बगीचे को जो जो है इसकी शोभा को ख़त्म करने का प्रयास नहीं होना चाहिए।
पाँच वार्ड का शांतनु विहार कॉलोनी क्षेत्र है। यह विगत वर्ष कई वर्षों से अपना बगीची का निर्माण विकास चल रहा है। पहले भी कुछ लोग आए थे यहाँ आंगनबाड़ी बनाने के लिए, जो बीच बगीची में बना रहे थे। आपन विरोध किए तो नगर पालिका से आश्वासन मिला कि इस प्रांगण में आंगनबाड़ी की बिल्डिंग नहीं बनेगी। हम लोग आश्वस्त हो गए, विश्वास हो गया कि अब नहीं बनेगा। लेकिन अभी कल शाम को जब हम पूजा करने आए तो यहाँ देखा कि आंगनबाड़ी के बीच बगीचे में लेआउट डाला गया है। उस लेआउट से यह प्रतीत होता है कि यह बगीचा दो भाग में बांटने का कोई न कोई षड्यंत्र है। क्योंकि यहाँ एक भूपेंद्र भाटी जी हैं जो अपना तार फिनिशिंग करके अपना कब्जा जमाना चाहते हैं। दो चार महीने पहले उनके घर पे भी मैं गया था कि भाई साहब ये तार फिनिशिंग खोल दीजिए, यह बगीचा एक रहे। उन्होंने मुझे आश्वासन भी दिया कि पंडित जी आप यहाँ आए, बहुत अच्छी बात है और हमारी भी सोच है कि बगीची एक ही रहेगा, लेकिन उन्होंने आज तक तार फिनिशिंग का वायरिंग नहीं खोला। और मेरे को लगता है कि उसी के पास में आप कैमरा घुमाकर वहाँ देख सकते हो, जिस दिन बिल्डिंग बनेगा एक छोटा सा बालक भी उस पार नहीं जा पाएगा। तो दो भाग करके इसको कोई सा षड्यंत्र तो नहीं है कि इसको दखल किया जाए। तो इसलिए इस कॉलोनी के वासी सत्तर परसेंट इस पक्ष में है कि यहाँ भवन निर्माण न हो। इसके लिए हम लोग यहाँ के जो हमारे ऊंचे जनप्रतिनिधि हैं उनको किसी न किसी स्वरूप में हम व्हाट्सएप से बातचीत से मैसेज किया है कि यहाँ भवन निर्माण न हो और आगे जो भी कार्रवाई होगी हम लोग करेंगे।
होता है तो क्या कदम है आगे?
अगला तो हम लोग बैठेंगे उठेंगे और किसी भी हालात में बनने नहीं देखें, यह अपना निर्णय है।